Hey my loves, welcome back to my channel. आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक engagement makeup look, जिसको कि मैं क्रिएट करने वाली हूँ सभी lakme के प्रोडक्ट्स के साथ। और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि अगर आप बिगनर हैं, टीनेजर हैं, तो आपको अपनी मेकअप किट में कौन-कौन से lakme के प्रोडक्ट्स को शामिल करना चाहिए। शुरुआत हम करते हैं अपनी स्किन को प्रेप करने के साथ और मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ lakme का पीच मिल्क मॉइस्चराइजर। ये काफ़ी हाइड्रेटिंग मॉइस्चराइजर है और ये आपके मेकअप को ड्यूई और लॉन्ग लास्टिंग बनाता है। प्राइमर के लिए मैं यूज कर रही हूँ lakme का एब्सोल्यूट ब्लर प्राइमर। ये आपके पोर्स को काफी अच्छे से हाइड कर देता है और आपकी स्किन को एक इवन टोन देता है। और इसको यूज करने के बाद आपका जो फाउंडेशन है उसका जो टेक्सचर है वो काफी निखर के आता है। तो अगर आप बिगनर हैं, टीनेजर हैं या अगर आपको पार्टी में जाना है और पार्टी मेकअप करना है, लॉन्ग लास्टिंग मेकअप करना है, तो ये एकदम बेस्ट प्राइमर है। प्राइमर को मैंने अपनी फिंगर की हेल्प से ही अप्लाई किया है और अब मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ lakme आइकॉनिक का मस्कारा और इस प्रोडक्ट को मैं थोड़ा सा एक फ्लैट ब्रश में लेके अपनी ब्राउज को फिल करूंगी। ब्राउज को आपको वहीं वहीं फिल करना है जहां जहां पर भी आपके गैप्स हैं और उसी डायरेक्शन में फिल करना है। आपको प्रोडक्ट को थोड़ा कम क्वांटिटी में लेना है और उसको अच्छे से ब्लेंड करना है। आपको जो अपनी आईब्रोज का फ्रंट है वहां पे थोड़ा कम प्रोडक्ट यूज करना है। इसके बाद मैंने एक छोटे फ्लैट ब्रश में थोड़ा सा फाउंडेशन लिया है और उसको मैं अप्लाई कर रही हूँ मेरी जो ब्राउज की लाइंस हैं, बाउंड्रीज हैं, वहाँ वहाँ पे उसके कॉर्नर्स पे, ताकि जो मेरी ब्राउज की शेप है वो काफ़ी अच्छे से डिफाइन हो जाए और मेरी जो ब्राउज है वो काफ़ी उभर के आए। इसके बाद मैं एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर से अपनी आईब्रोज के नीचे के एरियाज को और ऊपर के एरियाज को और जो फाउंडेशन मैंने यूज़ किया है उसे अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। और ब्लेंड करते वक्त आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो आपका फाउंडेशन है, जो आपका प्रोडक्ट है, वो आपकी आईब्रो के ऊपर ना आए। और अब मैं फाउंडेशन को अप्लाई कर रही हूँ अपनी आईलिड्स पे भी। इससे जो हमारा आई शेडो है वो काफ़ी उभर के आएगा, काफ़ी निखर के आएगा और काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग भी रहेगा। इसे मैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ही अप्लाई कर रही हूँ और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पाउडर अपने चीक्स पे अप्लाई किया है ताकि जो भी फॉल आउट होगा वो आसानी से निकल जाए। और अब मैं अप्लाई करूंगी इस आई शेडो पैलेट का ये मैट पीची शेड और इसको मैं एक फ्लैट ब्रश की हेल्प से अपनी क्रीज पे अप्लाई कर रही हूँ। एंड उसके बाद मैं ये ग्लिटरी पीची शेड अप्लाई करूंगी अपनी लोअर आईलिड्स पर, आप देख सकते हैं, और मैं इसको अच्छे से उसी फ्लैट ब्रश के साथ ब्लेंड करूंगी। अब मैं इसी आई शेडो पैलेट का ये गोल्ड शिमरी शेड अप्लाई करूंगी अपनी आई के इनर एरियाज पे और उन्हें अच्छे से ब्लेंड करूंगी। एक फ्लैट ब्रश की हेल्प से मैं अपने आई के जो लोअर लैश लाइन है वहां पर भी इन दोनों कलर्स को अच्छे से ब्लेंड करूंगी। इसके बाद मैं lakme का आईलाइनर यूज कर रही हूं और इससे मैं एक छोटा सा विंग आईलाइनर अपने आईज में अप्लाई करूंगी। एंड गाइज, अभी तक जितने भी प्रोडक्ट्स मैंने अप्लाई किए हैं वो सारे ही बहुत अच्छे प्रोडक्ट हैं, क्वालिटी वाइज भी बहुत अच्छे हैं, काफ़ी अफोर्डेबल भी हैं, तो आप इन सभी प्रोडक्ट्स को अपनी किट में इंक्लूड कर सकते हैं। उसके बाद मैं अप्लाई कर रही हूँ lakme आइकॉनिक का काजल और इसको मैं अपनी लोअर लैश लाइन पे अप्लाई कर रही हूँ आप चाहे तो इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हैं। और उसी काजल को मैं थोड़ा सा अपने आईलाइनर के ऊपर भी अप्लाई कर रही हूँ। इससे आपका लाइनर जो है वो लॉन्ग लास्टिंग रहता है और बिल्कुल भी स्मच नहीं होता है। और अब मैं एक फ्लैट ब्रश की हेल्प से अपने काजल को थोड़ा सा स्मच कर रही हूँ।
अब मैं यूज़ कर रही हूँ
Lakme nine two five matte foundation और मेरा शेड है वार्म क्रीम। ये हाई कवरेज फाउंडेशन है और काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग फाउंडेशन भी है क्योंकि मैं engagement makeup look क्रिएट कर रही हूँ, इसलिए मैं इस फाउंडेशन को यूज़ कर रही हूँ। और अगर आप चाहें तो इसका जो परफेक्टिंग फाउंडेशन आता है जो कि काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल है, उसे भी परचेज कर सकते हैं और ये दोनों ही फाउंडेशन आपकी किट के लिए बिल्कुल परफेक्ट हैं। फाउंडेशन को मैं ब्रश की हेल्प से अप्लाई कर रही हूँ और आपको इसको तब तक अच्छे से ब्लेंड करना है जब तक कि आपका फाउंडेशन बिल्कुल आपकी स्किन की तरह नजर ना आने लगे। फाउंडेशन को सेट करने के लिए मैं यूज कर रही हूँ Lakme sun expert matte compact और इसको मैं एक ब्रश की हेल्प से ही अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर रही हूँ। अब मैं इसी आई शेडो पैलेट का जो शेड मैंने आई शेडो के लिए यूज किया था वही पीची शिमरी शेड अप्लाई कर रही हूँ एज अ ब्लशर भी, और इसको मैं अपनी चीक बोन्स के नीचे और जॉ लाइन के ऊपर अच्छे से एक ब्रश की हेल्प से ब्लेंड कर रही हूँ। इस तरीके से आपका जो फेस है वो काफ़ी लिफ्टेड लगता है। और यहाँ पर मैं उसी आई शेडो पैलेट का जो गोल्डन शिमरी शेड है उसे हाइलाइटर की तरह यूज़ कर रही हूँ और इससे मैं अपने फेस के जितने भी हाई एंड पॉइंट्स हैं उनको हाईलाइट कर रही हूँ। इससे आपको अपने नोज़ को, अपने जो लिप के ऊपर का बो एरिया है वहाँ पर, चिन पे और अपने चीक्स को हाईलाइट करना है। और मैं आईब्रो की जो बोन है उसको भी हाईलाइट कर रही हूँ। लिपस्टिक के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ Lakme nine two five primer matte lipstick और मेरा जो शेड है वो है क्रिम्सन कैच। लिपस्टिक अप्लाई करने के लिए पहले आप अपने लिप्स को नॉर्मली जैसे फिल करते हैं वैसे फिल कर लें और फिर एक ब्रश में थोड़ा सा लिपस्टिक आपको लेना है और इस तरीके से जो आपकी आउटर बाउंड्रीज हैं उन्हें अच्छे से डिफाइन करना है। आपको अपने लोअर लिप की बाउंड्री को और अपने अपर लिप की बाउंड्री को इस तरीके से डिफाइन करना है। एंड लास्टली मैं अप्लाई कर रही हूँ lakme आइकॉनिक का मस्कारा और इससे जो आपकी आई हैं वो काफ़ी बड़ी लगती हैं, काफ़ी फुलर लगती हैं और आपका जो लुक है वो भी काफ़ी निखर के आता है। आप चाहे तो फॉल्सीज भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इस मस्कारा को लगाने के बाद आपको फॉल्सीज अप्लाई करने की जरूरत नहीं पड़ती है। And friends, my engagement look is all set और आप भी ट्राई कीजिए इस लुक को अपने घर में। अगर आपको किसी वेडिंग में एज अ गेस्ट जाना है या कोई पार्टी अटेंड करनी है तो भी आप इस लुक को क्रिएट कर सकते हैं। और इस लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने सभी lakme के प्रोडक्ट्स यूज किए हैं और मैंने कोशिश की है कि जितने कम से कम हो सके और जितना ज़्यादा इफेक्टिव और अफोर्डेबल प्रोडक्ट्स मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ मैंने किए हैं। आप भी इन सभी प्रोडक्ट्स को इंक्लूड कर सकते हैं अपनी मेकअप किट में। ये सभी प्रोडक्ट्स जो है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैं। सो गाइज, आई होप ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक जरूर कर देना, शेयर जरूर कर देना। चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले। और मैं मिलती हूँ आपसे ऐसे ही एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ गाइस। तब तक bye bye, take care and be beautifully best.